Hello Virgo, welcome to my channel the tarot vibes. So हम देख लेते हैं आपके लिए एक से लेकर पंद्रह मई के बीच में आपके और आपके पार्टनर के बीच में क्या होने वाला है, क्या होने वाला है आपके रिलेशनशिप में, ओके कैसा रहेगा ये पंद्रह दिन आपके लिए, आपके पार्टनर आपके लिए क्या एक्शन लेने वाले हैं। सो गाइज ये एक जनरल रीडिंग है, सभी के साथ रेजोनेट हो ज़रूरी नहीं है, सो अपनी सिचुएशन में से ज़बरदस्ती फिट ना करें, ओके। एंड अगर आपसे रेजोनेट होता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, क्लेम ज़रूर कीजिए, ओके, कमेंट ज़रूर कीजिए। एंड अगर आपके आसपास कोई virgo है, कोई kanya rashi का है, सो उन्हें ज़रूर शेयर कीजिए, उनकी बहुत हेल्प होगी, ओके। सो आइए हम स्टार्ट करते हैं। virgo यानी कि kanya rashi के, virgo यानी कि kanya rashi, इन पंद्रह दिनों में क्या फीलिंग्स रहने वाली है उनकी एक से लेकर पंद्रह मई के बीच में। Three of Wands, Knight of Pentacles, the Hierophant, Seven of Wands, Seven of Swords, the Star, Six of Swords and Seven of Pentacles. So guys, मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके रिलेशनशिप में आपकी तरफ से जो एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा सॉर्टेड है, आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड हो अपने रिलेशनशिप में। एंड यहाँ पर आप अपने रिलेशनशिप में ग्रोथ देखते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, ओके। एंड आप किसी भी हद तक जाओगे इस रिलेशनशिप को सक्सेसफुल बनाने के लिए। आप हर कुछ, आप हर वो चीज़ करना चाहो चाहते हो जो आपको और आपके पार्टनर को एक साथ रखे, ओके। आप फ्यूचर में भी साथ रहो, आप उसके लिए आप कुछ भी करते हुए दिखाई दे रहे हो, ओके। सो आप इतने कॉन्फिडेंट हो इस रिलेशनशिप में कि आप अपने पार्टनर के लिए आप कुछ भी करना, कुछ भी करने के लिए आप रेडी हो, ओके। सो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है आप किसी को भी छोड़ने के लिए तैयार हो, आप अपनी फैमिली को छोड़ने के लिए तैयार हो, आप अपने पार्टनर के लिए सब कुछ करने के लिए रेडी हो, ओके। सो बहुत आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक दिखाई दे रही है आपकी एनर्जी। सो फर्स्ट वीक में आप बहुत ज़्यादा अपने आप में कॉन्फिडेंट हो, इस रिलेशनशिप को लेकर कॉन्फिडेंट हो, ओके। एंड आपके पार्टनर की जो फर्स्ट वीक की एनर्जी है गाइस, आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा गाइडेंस लेते हुए दिखाई दे रहे हैं एंड कहीं ना कहीं वो आपके साथ बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। एंड यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप और आपके पार्टनर कहीं ना कहीं ट्रैवल कर सकते हैं या फिर सिर्फ और सिर्फ आपके पार्टनर कहीं ट्रैवल कर सकते हो, ओके, जिसके लिए आपके पार्टनर बहुत सारी प्लानिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ओके। सो यहाँ पर मुझे बहुत पॉजिटिव एनर्जी दिखाई दे रही है आपके पार्टनर की तरफ से।
सो, आपके पार्टनर की बहुत अच्छी एनर्जी दिखाई दे रही है, बहुत पॉजिटिव एनर्जी दिखाई दे रही है फर्स्ट वीक में। ओके, वो आपके साथ रहना चाहते हैं और इक्वली आप भी उन्हें इक्वली सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। एंड आप और आपके पार्टनर अपना फ्यूचर बनाने के लिए तैयारी कर रहे हो या फिर अपने फ्यूचर के लिए प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, सो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों मिलकर एक दूसरे के साथ अपना फ्यूचर प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हो। सो बहुत पॉजिटिव एनर्जी आप दोनों की फर्स्ट वीक में। ओके, एंड कहीं ना कहीं आप ट्रैवल भी करते हुए दिखाई दे रहे हो एंड कहीं ना कहीं आप इस रिलेशनशिप की वजह से किसी अपने को, किसी अपने फ्रेंड को हो सकता है, फैमिली को हो सकता है, हर्ट भी करते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, किस कुछ आपके एक्शन, ऐसे एक्शन होंगे, कुछ ऐसे आपके डिसीजन होंगे जिसकी वजह से आपके किसी ना किसी अपने कोई फैमिली मेम्बर हो सकता है, कोई फ्रेंड्स हो सकते हो कि उन्हें हर्ट भी हो, होने वाला है। ओके, सो आप किसी ना किसी को इस रिलेशनशिप की वजह से हर्ट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो फर्स्ट वीक में, या फिर आप कुछ अ, या फिर आप कुछ गलत शब्दों का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ओके, बिकॉज यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि कोई ऐसा है जो आपको इस रिलेशनशिप से दूर ले जाना चाहता है या इस रिलेशनशिप में इन्वॉल्व नहीं होने देना चाहता है आपके फैमिली में या फिर फ्रेंड्स में, जिनकी वजह से, जिसकी वजह से आप उनके ऊपर बहुत ज़्यादा हर्ट होंगे, बहुत ज़्यादा उन्हें हर्ट करने की कोशिश करोगे एंड उन्हें एंड उनसे आप दूरी बनाते हुए मुझे दिखाई दे रहे हो। ओके, सो यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप अपने रिलेशनशिप के लिए कुछ भी कर सकते हो। सो फर्स्ट वीक की आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई दे रही है एंड आप एक दूसरे के साथ में बहुत अच्छी बॉन्डिंग बनाते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, एंड यहाँ पर फर्स्ट जो सेकेंड वीक है गाइज, उसमें जो आपकी एनर्जी है वो यहाँ पर आप स्लोली एंड स्टेडीली अपने रिलेशनशिप में आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो। जैसा कि आपने प्लान किया था, आप अपने रिलेशनशिप में आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो एंड अपने पार्टनर की तरफ जाते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप और आपके पार्टनर एक ट्रैवल भी कर सकते हैं। सो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप और आपके पार्टनर एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है, बहुत ज़्यादा पैशनेट एक दूसरे के लिए। ओके, सो जिसकी वजह से आप एक दूसरे के साथ ही रहना चाहते हो। ओके, आप नहीं चाहते कि आप किसी और के साथ रहो या फिर आपके रिलेशनशिप में कोई और थर्ड पर्सन आए। ओके, सो यहाँ पर अगर जिनका भी डेट ऑफ बर्थ सेवन है, सिक्सटीन है, ओके, ट्वेंटी सेवन है, सो जिनका भी बर्थडे सेवन, सिक्सटीन, ट्वेंटी सेवन है, सो उनके लिए बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होगी ये रीडिंग, उन वो लोग ज़्यादा ध्यान दें ओके इस रीडिंग के लिए। एंड यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि सेकेंड वीक में आप अपने लाइफ में, अपने रिलेशनशिप में प्रॉपरली बैलेंस बनाकर चलते हुए दिखाई दे रहे हो एंड आप इक्वली सब सारे रूल्स फॉलो करते हुए दिखाई दे रहे हो अपने रिलेशनशिप को आगे ले जाने के लिए। ओके, जो भी आप से बन पड़ता है कि आप इन पर्सन के साथ एनी हाउ आप रहना चाहते हो, उसके लिए आपको जो भी कुछ करना पड़े आप वो करने के लिए रेडी हो। सो आप मुझे दिखाई दे रहा है कि आप सेकेंड वीक में भी आप उसी तरह से कॉन्फिडेंट हो, उसी तरह से पैशनेट हो इस रिलेशनशिप की तरफ जाने के लिए, अपने पार्टनर के साथ रहने के लिए। ओके, सो यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है कि आप प्रॉपरली अपने पार्टनर के साथ मैरिज चाहते ही हो। ओके, यहाँ पर कुछ भी आप नहीं सोचना चाहते, कुछ किसी की भी नहीं सुनना चाहते, आपको पूरा कॉन्फिडेंट है कि आप ये पार्टनर, आप इन पर्सन के साथ हमेशा साथ रहना चाहते हो, इनके साथ आप बहुत खुश रहोगे, जिसके लिए आप अपने आसपास वालों की किसी की सुनना नहीं चाहते, जिसकी वजह से मुझे दिखाई दे रहा है कि आप ये इनके साथ रहना चाहते हो, जिसके लिए आप आगे भी बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हो। तो first week and second week में आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहोगे, बहुत ज़्यादा पैशनेट रहोगे, अपने डिसीजन को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट रहोगे। ओके, एंड यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा स्पेशली एक्शन ओरिएंटेड बहुत ज़्यादा रहोगे। ओके, एंड आपके पार्टनर मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रहे हो। ओके, सेकेंड वीक में स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रहे हैं, बिकॉज यहाँ पर उन्हें ऐसा भी फील हो रहा है कि हो सकता है कि उनकी फैमिली की तरफ से किसी तरह का प्रॉब्लम हो। एंड सेकेंड वीक में मुझे दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं है। ओके, वो थोड़े से कंफ्यूज्ड होते हुए दिखाई दे रहे हैं एंड कहीं ना कहीं वो अपने प्लान्स को लेकर, अपने आइडियाज़ को लेकर थोड़े से कंफ्यूज्ड है, बिकॉज आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो बट आपके पार्टनर कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट नहीं दिखाई दे रहे हैं इस अभी इस रिलेशनशिप में आगे स्टेप लेने की। ओके, एंड यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हो, सो आपके पार्टनर की ये एनर्जी आपको सेकेंड वीक में दिखाई देगी कि वो बहुत ज़्यादा आपसे, आपके साथ तो होंगे, आपके साथ रहना भी चाहते हैं, बट इस हफ्ते आपके पार्टनर किसी भी तरह का इस रिलेशनशिप के लिए नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए किसी भी तरह का एक्शन लेते हुए नहीं दिखाई दे रहे। ओके, इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ बढ़ाने के लिए इस हफ्ते सेकेंड वीक में किसी भी तरह की एक्शन या किसी तरह का डिसीजन नहीं लेते हुए दिखाई दे रहे। ओके, सो आपके पार्टनर थोड़े से कंफ्यूज्ड मुझे दिखाई देंगे सेकेंड वीक में। ओके, एंड यहाँ पर आप फर्स्ट एंड सेकेंड वीक में पूरे क्लियर हो, पूरे कॉन्फिडेंट हो कि आपको इस रिलेशनशिप में जाना है, इस रिलेशनशिप में आपको फ्यूचर फ्यूचर दिखाई दे रहा है। ओके, सो हम देख लेते हैं आपके पार्टनर आपके लिए क्या एक्शन लेने वाले हैं, आपके पार्टनर आपके लिए क्या एक्शन लेने वाले हैं, क्या एक्शन लेने वाले हैं आपके partner. Two of cups, knight of sword. जैसा कि मैंने कहा कि आप पूरी तरह से रेडी हो कि इस रिलेशनशिप में पार्टनरशिप में जाने के लिए यून फ्यूचर देखने देखते हो इस रिलेशनशिप में। ओके, सो आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो, बट आपके पर्सन थोड़े से यहाँ पर कॉन्फिडेंट नहीं दिखाई दे रहे, वो कहीं ना कहीं थोड़े से इस वक्त कंफ्यूज्ड है इस रिलेशनशिप को इस वक्त आगे बढ़ाने के लिए। ओके, सो यहाँ पर ये दो वीक में आपके पार्टनर किसी भी तरह के एक्शन नहीं लेना चाहते, बट वो आपके साथ फ्यूचर ज़रूर देखते हैं। ओके, और हो सकता है कि वो आने वाले कुछ मंथ में आपके लिए किस तरह का एक्शन ले फ्यूचर से रिलेटेड, बट इस हफ्ते आपके पार्टनर किसी भी तरह का एक्शन लेते हुए आपकी तरफ नहीं दिखाई दे रहे इस रिलेशनशिप में। उनका ये मानना है कि जैसा चल रहा है वैसा चले, अभी इस वक्त वो किसी भी तरह का इन्वेस्ट नहीं करते हुए दिखाई दे रहे इस रिलेशनशिप में। ओके, सो हम देख लेते हैं यूनिवर्स का क्या मैसेज है आपके लिए, क्या गाइडेंस है आपके लिए। सो यूनिवर्स का क्या मैसेज है आपके लिए। कि यूनिवर्स का मैसेज है गाइस कि जितने भी आप कॉन्फिडेंट हो, जितना भी आप अपने फ्यूचर के लिए सोच रहे हो कि इस वक्त आपको उतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज आप बहुत ज़्यादा स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हो। ओके, सो आपको थोड़ा सा पॉज लेना चाहिए और थोड़ा सा रुकना चाहिए, बिकॉज आपके पार्टनर इस वक्त कॉन्फिडेंट नहीं है इस रिलेशनशिप को आगे ले जाने के लिए। ओके, बट यहाँ पर दिखाई दे रहा है जैसा कि मैंने कहा कि आपके पार्टनर फ्यूचर में ज़रूर आपके साथ रहना चाहते हैं, बट इस वक्त किसी भी तरह का एक्शन नहीं लेना चाहते। ओके, सो यूनिवर्स का भी यही मैसेज है कि इस वक्त आपको थोड़ा सा स्टॉप लेना चाहिए अपनी थिंकिंग पे, अपने आप के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल रखना चाहिए, बिकॉज आप तो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो। सो इस रिलेशनशिप के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। ओके, जैसा चल रहा है उसे चलने दीजिए। आप इस रिलेशनशिप में बैलेंस बनाकर चलिए अपने पार्टनर के साथ एंड थोड़ा सा वेट कीजिए इस रिलेशनशिप को ग्रोथ में ले जाने के लिए। ओके, नेक्स्ट प्लान बनाने हैं, जो भी नेक्स्ट प्लान बना रहे हो आप अपने रिलेशनशिप के लिए, उसके लिए थोड़ा सा आप वेट कीजिए। ओके, उसको एक्शन में लाने के लिए थोड़ा सा वेट कीजिए। Okay, okay guys, thank you for watching, bye.